Climate change. ठीक, पता है क्लाइमेट चेंज में इतना कुछ बताने के लिए है कि मतलब दस बारह लेक्चर हो जाए तो भी कम पड़ेगा, तो बहुत डायमेंशन है इसके बताने के क्लाइमेट चेंज के। लेकिन अब उसको हमें क्या करना है कि इस तरह से ऑर्गेनाइज करना है कि हमारा काम हो जाए। तो क्लाइमेट चेंज को ऐसे हमने होल देखा क्या है क्लाइमेट में, एलिमेंट क्या थे क्लाइमेट के, temperature, rain, rainfall, winds pattern हो गया, फिर वो तो कॉन्सिक्वेंसेज आ जाएंगे ना, मतलब जो जो मेजर मतलब ये हो रहा है, मतलब टेम्परेचर, रेनफॉल, जो हमने क्लाइमेट के जो एलिमेंट थे, क्लाइमेट क्लाइमेट के जो एलिमेंट थे वो क्या क्या थे, टेम्परेचर, प्रेशर, विंड, है ना, इन सब में जो क्या हो, हो रहा हो चेंजेज, ठीक, किसके कारण, एंथ्रोपोजेनिक मतलब मानवजनित कारकों से, कारणों से, ठीक, तो वो जो होता है वही होता है आपका क्लाइमेट चेंज, मतलब मानवजनित कारणों से जो चेंज हो रहा है वो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, यानी क्लाइमेट के एलिमेंट में जो इसके कंपोनेंट हैं उसमें वेरिएबिलिटी जो है, परिवर्तन जो है नेचुरल कारणों से भी हो रहा है, ठीक, लेकिन वो हम जो है एक लंबे समय के बाद मतलब उसको ऑब्जर्व कर पाते हैं, है ना। जैसे कि मान लीजिए कॉन्टिनेंट शिफ्ट हो रहा है तो उसको हम दस साल पाँच साल में ऑब्जर्व नहीं कर पाएंगे, उसको हम जो है सौ साल, दो सौ साल, हजार साल बाद उसको ऑब्जर्व कर पाएंगे, हाँ इससे कुछ चेंज हो गया, ठीक है। तो मतलब इसमें कुल मिला के क्लाइमेट चेंज के कारण में हमने जो है, कारण में इसमें हमने दो चीजें नेचुरल, एक हमने नेचुरल देखा और दो देखे, दोनों के ये एक मतलब सीक्वेंस हो गया कि हमने पढ़ा मतलब होता क्या क्लाइमेट चेंज, फिर इसके कारण क्या है, फिर हमने ये जानना समझने का प्रयास किया कि क्लाइमेट चेंज जो है, जो कुछ भी क्लाइमेट में चेंज हो रहा है उसके पीछे जो सबसे बड़ा रीजन है वो क्या है, मतलब बात तो हमें एंथ्रोपोजेनिक ही करना है ना, मतलब मानवजनित ही करना है। क्लाइमेट चेंज का मतलब जो मानव के कार मानव की वजह से हो रहा है, मानव की वजह से ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन हो रहा है, उस ग्रीन हाउस गैसों की वजह से क्या हो रहा है, टेम्परेचर में जो है इंक्रीज हो रहा है, उसमें वृद्धि हो रही है, जिसकी वजह से जो क्लाइमेट के एलिमेंट है उनमें चेंज हो रहा है। ठीक, ये चीज तो यहाँ से हम लोगों ने फिर शिफ्ट किया कि मतलब क्लाइमेट चेंज का मेन रीजन आपका क्या है, ग्लोबल वार्मिंग है। ग्लोबल वार्मिंग को हमने जाना क्या है, क्या है ग्लोबल वार्मिंग, मतलब आपके जो एटमॉस्फेयर है उस एटमॉस्फेयर के जो टेम्परेचर है, नेचुरल कारण से भी जो भी टेम्परेचर है, जैसे भी ये मेंटेन है, ठीक, उसमें क्या हो रही हो, निरंतर जो है वृद्धि हो रही है। ठीक, तो ये निरंतर जो वृद्धि है वो क्या है, ग्लोबल वार्मिंग है। तो ग्लोबल वार्मिंग होती कैसे है, ठीक, तो इसके लिए हमने बेसिक समझने का प्रयास किया था कि हमारा जो वार्मिंग का जो वार्मिंग का जो फेनोमेना है, है ना, कि वार्मिंग होती कैसे है, तो उसको हमने देखा कि हमारा क्या है, वायुमंडल है। ठीक, माने ये पृथ्वी है, ये पृथ्वी है, पृथ्वी के चारों तरफ ये क्या है, गैसों का आवरण है। ठीक, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, वाटर वेपर है, ठीक, यानी जल वाष्प है, बहुत जो कुछ भी इसमें है मतलब, ठीक है, वायुमंडल में जो जो भी गैसें हैं, इसमें बादल भी हैं, ठीक है, धूल कण भी हैं, पर्टिकुलेट मैटर भी हैं, ठीक, ये सब ये सब ओवरऑल मिला के क्या बनाते हैं, हमारे वायुमंडल की संरचना करते हैं, निर्माण करते हैं। ये वायुमंडल जो है क्या करता है, एक ग्रीन हाउस की तरह काम करता है। ठीक, ग्रीन हाउस की तरह काम करता है का मतलब क्या है कि जो सन है, सूर्य है, ठीक, सूर्य से प्रकाश आता है, हमें सोलर इंसुलेशन आता है, सूर्य प्रकाश आता है। ये किस वेव, किस फॉर्म में आता है, शॉर्ट वेव के फॉर्म में आता है। इस शॉर्ट ये इसमें से यहाँ से जो है कुछ जो क्या होगा, टकरा के वापस चला जाएगा, मतलब वायुमंडल से, बादलों से। देखिए जो ऊपर वाले बादल हैं वो कैसे बने होते हैं, आइस क्रिस्टल से बने होते हैं, ठीक, तो उनका एल्बिडो क्या होगा, ज्यादा होगा, टकरा के वापस चला जाएगा। कुछ जो है पृथ्वी पे जो आइस है, ठीक, तो आइस से टकरा के वापस चले जाते हैं। कुल मिला के लगभग कितने परसेंट इधर वायुमंडल में इंटर करता है, कितने परसेंट इंटर करता है वायुमंडल में? हीट बजट हमने बताया था ना, सिक्सटी फोर की सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव बताया था ना कुछ, देखिए सिक्सटी फाइव था। पैंसठ का योग हम लोग कर रहे थे ना कि अड़तालीस उधर इक्यावन था और जो है हम्म ठीक है, वो नंबर कोई फिक्स मतलब ऐसा नहीं है, एक हमने इमेजिनरी हंड्रेड यूनिट मान के, मतलब लगभग जो है मान के चलिए इसको मोटा मोटा कर लें कि सेवेंटी थर्टी परसेंट ये जो है क्या करता है, थर्टी फाइव परसेंट ये रिटर्न कर देता है, सिक्सटी फाइव परसेंट जो है क्या होता है एटमॉस्फेयर में आता है। तो अब ये एटमॉस्फेयर में आया, ठीक, एटमॉस्फेयर में आने के बाद अर्थ ने एब्जॉर्ब किया, फिर अर्थ क्या करती है इसको फिर से वापस भेजती है। कुल मिला के ये फिर किस किस फॉर्म में जाता है, ये शॉर्ट वेव के फॉर्म में आता है, ये जो होता है वो लॉन्ग वेव। तो ये पूरा लॉन्ग वेव की वजह से ये क्या होता है, ये वापस नहीं, ये ट्रैप कर लेता है। कौन, कार्बन डाइऑक्साइड आदि जो है ये इस हीट को जो है ट्रैप कर लेता है। इस प्रक्रिया के दौरान क्या होता है, वायुमंडल हमेशा गर्म रहता है। ठीक, क्लियर है। ये ऐसा ही फेनामेना कहाँ पे देखा जाता है, ग्रीन हाउस में। ठीक है, ऐसा ही फेनामेना ग्रीन हाउस में देखा जाता है, मतलब कि वेव आई, ठीक, शॉर्ट वेव के फॉर्म में आई, अर्थ ने उसको एब्जॉर्ब किया, फिर उसको री रेडिएट किया, यानी उसको हम लोग क्या बोलते थे, जो अर्थ उसको रेडिएट करती थी, टेरेस्ट्रियल यानी पार्थिव विकिरण। ठीक, पार्थिव विकिरण, पार्थिव विकिरण किस फॉर्म में होता है, लॉन्ग वेव के फॉर्म में होता है। जो लॉन्ग वेव होती है, यहाँ पे जो गैसेस हैं, खास करके carbon dioxide, methane, nitrous oxide, ये सब इसको क्या कर लेती हैं, एब्जॉर्ब कर, ट्रैप कर लेती हैं। फिर उसी की वजह से ये निरंतर प्रक्रिया चलती रहती है, तो उससे क्या होता है, आपका टेम्परेचर अर्थ का जो एक कांस्टेंट बना होता है। ठीक, इसी को हम लोग बोलते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट। ठीक, यही यहाँ पे ग्रीन हाउस में होता है, कांच का बना हुआ, ठीक है, एक हाउस होता है कांच का या किसी भी पारदर्शी पदार्थ का बना हुआ, मेनली कांच का ही होता है। इसमें भी क्या होता है, आप इसको आर्टिफिशियल वे में या सनलाइट, ठीक, इस पे आती है, इसके अंदर ट्रैप हो जाती है। यहाँ ये मान लीजिए अर्थ है, पेड़ पौधे हैं, ठीक, इनको क्या होता है, वही जो प्रोसेस यहाँ पे होता है वही सेम प्रोसेस, हीट इसमें ट्रैप रहती है, पर्याप्त इसको जो है क्या है, गर्मी मिलती रहती है। ठीक है, और ये कहाँ पे इस तरह के कॉन्सेप्ट अपनाए जाएंगे, बहुत टेम्परेचर कम होगा, जो ध्रुवीय क्षेत्र है मान लीजिए, ठीक है, तो उन जगहों पे इस तरह से एग्रीकल्चर या सब्जियों वगैरह की खेती जो है की जाती है। ठीक, इतनी बात समझ में आ गई, इतनी मोटी मोटी बातें हैं ये। अब हम लोग देखते हैं ग्रीन हाउस गैसेस, लिख लीजिए ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन सी हैं, लिख लीजिए, पहले लिख लीजिए। ग्लोबल वार्मिंग को यदि डिफाइन करना तो क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे ग्लोबल वार्मिंग? देखिए, global warming is an average increase in temperature of atmosphere, average increase average increase in temperature of atmosphere of atmosphere near the earth surface and in troposphere. वैश्विक तापन, ठीक है, वैश्विक तापन या ग्लोबल लिख लिया, ठीक है, पॉइंट में ही लिख लिया करिए उसको, जैसे अगला मतलब लिख लीजिए which contribute to change in climate pattern, change in climate pattern. अब ये क्या हो सकता है, अब ये मान लीजिए अब it can be, है ना, मतलब इसके कारण क्या हो सकते हैं, it can be natural या ह्यूमन इंड्यूस्ड, यह जो है प्राकृतिक या मानव प्रेरित हो सकता है, इंड्यूस्ड।
लिख लिया, ठीक है। फिर इसको लिख लीजिए, ये हो सकता है, लेकिन हमारा कंसर्न किससे होता है, ह्यूमन वाले से होता है, लिख लीजिए। But in common global warming, but in common global warming, but in common global warming often refer to the warming that occurs, refers, often refer to the warming that occurs as a result of that occurs as a result of increased emission of greenhouse gases, emission of greenhouse gases। कहाँ तक लिखा है आपने दोनों? आगे ये लिखा है it can be natural और ह्यूमन इंड्यूस, यहाँ तक लिख लिया। लेकिन सामान्यतः ग्लोबल वार्मिंग से तात्पर्य जो है किससे होता है, जो ग्रीन हाउस गैसों के इमिशन की वजह से। पंकज जी गायब हो गए, सब लोग तो आएंगे, लाइव तो होगा नहीं कोई। ये कहाँ से तो मिथ है कोई? क्लियर है ये? इतना क्लियर है? हम लोग क्लाइमेट चेंज डिस्कस कर रहे हैं, क्लाइमेट तो अभी कुछ हुआ नहीं, बेसिक बातें हुई हैं। क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट चेंज क्यों हो रहा है? ग्लोबल वार्मिंग से हो रहा है। ग्लोबल वार्मिंग इतनी बात हुई। अब ग्लोबल वार्मिंग पे हमने वहां पे लिखा क्या है, ग्रीन हाउस गैस, ठीक है। तो देखिए हम लोग क्या है, एक कॉन्सिक्वेंस मतलब एक सीक्वेंस लाने का प्रयास करेंगे। क्लाइमेट चेंज के बारे में बात किया, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, क्यों हो रहा है, उसके अपने कारण है। फिर हमने बात की ग्लोबल वार्मिंग की, ग्लोबल वार्मिंग क्यों हो रही है, ग्रीन हाउस गैस इमिशन की। यहाँ पे हम लोग ग्रीन हाउस गैस की बात कर रहे थे, ठीक। तो ग्लोबल वार्मिंग का रीजन क्या है, ग्रीन हाउस गैसों का एमिशन। अब ग्रीन हाउस गैसेस क्या होती है, ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है। अब आप लोगों का काम है कि यहाँ पर आप लोग जाने कि ग्रीन हाउस गैसेस काम कैसे करती हैं, ठीक। तो ये हमने बात की ग्रीन हाउस गैसेस जो होती हैं ये हीट को एब्जॉर्ब कर लेती हैं, ट्रैप कर लेती हैं, ठीक। इसी वजह से हमारा एटमॉस्फेयर क्या होता है, गर्म होता है एक सामान्य लेवल पे। लेकिन यदि इनका कंसंट्रेशन क्या हो जाए, बढ़ जाए, तो फिर हीट क्या होगी, ज्यादा ट्रैप होगी, तो उसके कंसिक्वेंसेस अलग आएंगे। इन जनरल हमारे एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर कितना है, पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड माना जाता है। यदि ये ये प्रभाव नहीं होता तो हमारा टेम्परेचर क्या होता, माइनस में चला जाता है, ठीक है। अब लिख लीजिए ये ग्लोबल वार्मिंग हो गया। ग्लोबल वार्मिंग का कारण क्या हो गया, ग्रीन हाउस गैसेस हो गई, ठीक। अब ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन सी हैं लिख लीजिए, ठीक है। तो ये मतलब इन शॉर्ट में ग्रीन हाउस के बारे में कल तो हम लोगों ने डिस्कस किया था ना, ग्रीन हाउस उसको बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब लिख लीजिए, अब हमारा जो एटमॉस्फेयर है ये क्या है, हमारा एटमॉस्फेयर जो है natural green house, natural green house है। हमारा एटमॉस्फेयर क्या है, नेचुरल ग्रीन हाउस है, ठीक है ना। ये मोटी मोटी बातें। हम लोग ग्रीन हाउस गैसेस की बात कर रहे थे। ग्रीन हाउस गैसेस में लिखिए C O two, carbon dioxide, ठीक, मीथेन, मीथेन हो गया, और nitrous oxide N two O या एन ओ एक्स लिख सकते हैं, एन टू ओ लिख लीजिए, नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक। और सी एफ सी है, देखिए अब सी एफ सी को क्या किया गया है, उसको तो मान लीजिए फेज आउट कर दिया गया है, हटा दिया गया है, तो सी एफ सी भी है, लेकिन अब उसकी आ, लिख लीजिए सी एफ सी भी, मतलब इसको लिख सकते लिख सकते हैं कि जितने भी फ्लोरिनेटेड गैसेस होती हैं, ठीक है, तो सी एफ सी हो गया, एच एफ सी हो गया, लिखा था ये सब कल लिखवाया था, लिख लीजिए फिर से नाम लिख लीजिए, H F C, P F C, S F six perffluorocarbon, S F six हो गया सल्फर हेक्साफ्लोराइड। देखिए इसके अलावा जैसे क्या है, वाटर वेपर लिख लीजिए, जलवाष्प। अब जैसे देखिए ओवरऑल वाटर वेपर को हम लोग इसलिए नहीं डिस्कस करते हैं कि वाटर वेपर जो है वो मानव उसके लिए जिम्मेदार नहीं है कि वाटर वेपर का कंसंट्रेशन बढ़ गया तो डायरेक्ट ह्यूमन उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, है ना। और दूसरा क्या है कि वाटर वेपर जो है एटमॉस्फेयर में बहुत लंबे समय तक नहीं रहता है, ठीक है। तो <clears throat> ये हो गया। लेकिन जैसे जो हीट को ट्रैप करता है ना, सबसे ज्यादा वाटर वेपर करता है, जलवाष्प ही करता है, जो ये टेरेस्ट्रियल रेडिएशन होता है जो, तो लेकिन क्योंकि उस लंबे समय तक नहीं रहता है तो इसलिए उसका जो है हम लोग उसमें इफेक्ट को जो है कंसीडर नहीं करते हैं। इसमें ये लिखिए जरा, तो कार्बन डाइऑक्साइड जैसे वाटर वेपर के बारे ये हो गया आपका, कितने हो गए, और कोई छूटा इस? हाँ, पी एम पार्टिकल्स के अलावा अभी हम उसको मेन कंसीडर करिए, जैसे कि एक होते हैं आपके ये होते हैं ना ब्लैक कार्बन, नाम सुना होगा, कार्बन सूट्स बोलते हैं। लेकिन फिर इसमें फिर बहुत इनको हम लोग जो पॉल्यूशन करेंगे ना वहां पे इनके बारे में थोड़ा सा हल्का हल्का डिस्कस करेंगे, यहाँ पे इन पे ही कंसंट्रेट करिए। कौन कौन से हो गए आपके, carbon dioxide, methane, nitrous oxide. ये जो मानव जनित कह लीजिए ग्रीन हाउस गैसेस हैं, तो इनमें इन तीन का बहुत बड़ा योगदान है, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में थोड़ा सा लिख लीजिए।
It is primary it is primary green house gas, ठीक है, इमिटेड बाय ह्यूमन एक्टिविटी। मतलब एक प्राथमिक ग्रीन हाउस गैस है जो मानव गतिविधियों के द्वारा वायुमंडल में छोड़ी जाती है, ठीक है। इसका स्रोत क्या होगा, कहाँ से आएगी? देखिए, एक तो हो गया कि नेचुरली जो है क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में है, ठीक, वो अपना जो नेचुरल कार्बन साइकिल है उसके माध्यम से वो नेचर नेचर में है। लेकिन मानव, ठीक, ह्यूमन जो है, ह्यूमन एक्टिविटी क्या, मतलब जो ह्यूमन एक्टिविटी से जो कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में आती है तो कैसे आती है, मतलब सोर्सेस क्या है? हम्म हाँ, तो जो आप फॉसिल फ्यूल जीवाश्म ईंधन जलाते हैं उसकी वजह से क्या, ठीक, वो तो नेचुरल प्रोसेस में हो गया ना, जो कार्बन नेचुरल कार्बन साइकिल चल रही थी तो उसी की वजह से हो जाएगा, उसमें आप उसको इंक्लूड कर सकते हैं। हम्म वो तो हम आगे आगे हम उस पर बात करेंगे ना, उसको इफेक्ट में बात करेंगे क्या मतलब कैसे बढ़ रहा है। एक हो गया कि आप जो मेनली फॉसिल फ्यूल जो है जलाते हैं, ठीक, थर्मल पावर का जनरेशन, कोल बर्निंग होती है, तो इन सबसे जो है मेनली कार्बन डाइऑक्साइड जो है क्या हो रही है, तो जीवाश्म ईंधनों का जलाया जाना, ठीक है, fossil fuel, burning of fossil fuel, ठीक है, कोल बर्निंग लिख लीजिए, है ना, फॉर थर्मल पावर। अब सी ओ टू जो है कैसे, मतलब हमारे एटमॉस्फेयर में कैसे प्रभाव डाली, एक तो क्या कर रही है कि हम जो है सी ओ टू का कंसंट्रेशन बढ़ा रहे हैं, सी ओ टू को क्या कर रहे हैं वायुमंडल में ज्यादा, मतलब हम इंक्रीज कर रहे हैं सी ओ टू को, सी ओ टू का लेवल, ठीक, और दूसरा कर रहे हैं मतलब ह्यूमन एक्टिविटी कैसे प्रभावित, दूसरा कर रहे हैं हमको है कार्बन सिंक को जो है कम कर रहे हैं। कार्बन सिंक को कम करने मतलब क्या है कि जैसे डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं मान लीजिए, है ना, वनों को जो है काट रहे हैं, तो वन वन जो क्या होते हैं, या जैसे उन्होंने कहा कि जो है आइस मेल्ट हो रही है, है ना, मतलब जो क्रायोस्फेयर है या परमाफ्रॉस्ट है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो परमाफ्रॉस्ट जो होता है, हमें जो बर्फ से ढकी हुई सतह होती है, तो वो बहुत सारा मतलब क्या करती है, जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको ट्रैप किए हुए है, ठीक। मतलब इवन ये माना जाता है कि मोर देन एटमॉस्फेयर से भी ज्यादा जो है कार्बन डाइऑक्साइड ट्रैप है परमाफ्रॉस्ट में, ठीक है। तो ओवरऑल हम क्या कर रहे हैं, कार्बन सिंक को कम कर रहे हैं ह्यूमन एक्टिविटी से और कार्बन डाइऑक्साइड के कंसंट्रेशन को बढ़ा रहे हैं, ठीक है। जो कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक, ये मेजर मतलब कह लीजिए ग्लोबल वार्मिंग गैस है, मतलब जो सबसे ज्यादा हीट को, मतलब वाटर वेपर के बाद, मतलब ऐसे ही कर लें कि जो हीट ट्रैप हो रही है, देखिए इसमें दो बातें हो सकती हैं, या तो एक एक कॉन्सिक्वेंस से हम चलें कि आप इसको कुछ लिखने लायक एग्जाम में हो जाए, एक होता है कि छोटे छोटे कॉन्सेप्ट बता दें, है ना। अब जैसे एक इसमें कॉन्सेप्ट आ गया, जैसे मान लीजिए कोई ग्लोबल वार्मिंग, यहाँ पे उसको साइड में कहीं लिख देख लीजिएगा, ये आ गया, जैसे कोई global warming green house gas है, ठीक, कोई ग्रीन हाउस गैस है तो किसी भी ग्रीन हाउस गैस की दो एबिलिटी होती है, ठीक, वो कितनी एनर्जी को एब्जॉर्ब करती है और कितनी, मतलब कितने अच्छे तरीके से एनर्जी को एब्जॉर्ब करती है, ठीक, और कितने लंबे समय तक उसको क्या करती है, होल्ड करे रखती है, उसको बनाए रखती है। मतलब किसी, मतलब ये ग्लोबल वार्मिंग में कोई ग्रीन हाउस गैस कैसे प्रभाव डालेगी, तो ये इस बात पे निर्भर करेगा कि वो कितने मतलब कितने अच्छे से, ठीक, हीट को ट्रैप करती है, कितने बढ़िया तरीके से हीट को मतलब एब्जॉर्ब करती है, ठीक, हीट को अवशोषित करती है, और फिर उसको कितने लंबे लॉन्ग टाइम तक इसको, लाइफ टाइम उसकी क्या है, है ना, उसको एब्जॉर्ब करती है। इस बात पे निर्भर करेगा कि वो कितना जो है ग्लोबल वार्मिंग करेगी, ठीक है। ये कहीं कोने में ऐसे इसको लिख लीजिए, ये ये बात पता रहेगी। जैसे हम लोग ग्रीन हाउस जैसे ग्रीन हाउस के बारे में हम लोग जानते हैं, ठीक, तो उसका हम यूज आगे पानी है ही, सही है ये, पता नहीं कब का रखा है, डेली रखते हैं। देखिए ये कार्बन डाइऑक्साइड हम लोग बात कर रहे थे ना, तो कार्बन डाइऑक्साइड का स्रोत हमने बताया, एक एक होता है इसका यदि हम लाइफ टाइम की मतलब ये वायुमंडल में कितने देर तक रह सकता है, ठीक। तो इसकी जो लाइफ लाइफ स्पैन है या लाइफ का जो जीवन काल है इसका, है ना, वो लगभग हंड्रेड ईयर माना जाता है। ये वायुमंडल में एक बार रिलीज हुआ तो लगभग सौ साल तक जो है ये रहेगा, ठीक। तो यानी इसका जीवन काल लगभग सौ साल है, और क्योंकि इसका सबसे ज्यादा उत्सर्जन होता है, इमिशन होता है, तो इसीलिए इसका इफेक्ट भी होता है। दूसरा लिखिए जरा, मीथेन, ये सेकेंड नंबर पर इसका योगदान है मीथेन का। मीथेन कैसे आता है, मीथेन का स्रोत क्या है, हाँ सही है, मीथेन का जो स्रोत कौन सी इंडस्ट्री, कैपिटल केमिकल, अच्छा हाँ ठीक है, देखिए जो मीथेन होती है, जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो ये होता है कि जो धान की खेती होती है, पैडी का जो है ना, धान की खेती से भी जो है क्या होता है, मीथेन का जो है उत्सर्जन होता है। जो जो ये पशु होते हैं जो मुंह नहीं चलाते रहते खाना वाना खाने के बाद, क्या कहते हैं उसको, जुगाल कर, है? हाँ, तो उससे भी जो है मीथेन का उत्सर्जन होता है। इसीलिए जो आप लोग बोल रहे थे वहाँ पे कैटल्स रेयरिंग पर जो है वो है आपका टैक्स है, ठीक। तो पैडी से हो गया, ये पशु पशुपालन से आ जाएगा, उसको ऐसे लिख लीजिए, ठीक है। फर्टिलाइजर इंडस्ट्री जो है, ठीक, मीथेन का जो स्रोत है कहाँ से आएगा हमारे एटमॉस्फेयर में, तो और जो आप ये हैं किससे, हाँ ठीक है, उस मतलब मतलब वो उसी मतलब पशु से रिलेटेड जितनी चीजें होंगी। एक और लिख लीजिए, ये जो आप फॉसिल फ्यूल जलाते हैं उससे भी मीथेन का उत्सर्जन होता है। अब इसमें देखिए इसका कंसंट्रेशन जो है सी ओ टू की तुलना में तो कम है, ठीक, लेकिन एक चीज इसमें इम्पोर्टेंट है कि इसकी जो हीट की जो एब्जॉर्प्शन की जो क्षमता है वो जो है बहुत ज्यादा है, मतलब लगभग कार्बन डाइऑक्साइड से इक्कीस गुना ज्यादा है, यानी ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल जो है कह लीजिए, ठीक, यानी जो इंग्लिश में तो लिखी है ना सर, मीथेन की, मतलब एक पॉइंट मीथेन के बारे में लिख रहे थे आप, मीथेन है कार्बन डाइऑक्साइड के बाद दूसरा सबसे बड़ा मतलब ग्लोबल वार्मिंग में योगदान देने वाली गैस है ये, ठीक। इसकी जो ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल है यानी कि वैश्विक तापन सामर्थ्य, ठीक, वो क्या है आपका कार्बन डाइऑक्साइड से लगभग बीस इक्कीस गुना अधिक है। लेकिन इसका जो जीवन काल है है ना, जो इसकी एवरेज लाइफ है, एवरेज लाइफ टाइम है, वो लगभग जो है कितनी है, बारह साल है, ठीक। हीट तो एब्जॉर्ब कर रहा है ज्यादा, ठीक है, पोटेंशियल ज्यादा है मीथेन का, लेकिन चूंकि इसकी लाइफ टाइम कम है और इसके अलावा जो इमिशन हो रहा है कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में कम हो रहा है, तो इसलिए ये, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड लिखिए, पोटेंशियल वाली बात समझ में आई ना? अभी मैं इनका सबका पोटेंशियल लिखा भी दूंगा कितना कितना है। नाइट्रस ऑक्साइड की इसका जो स्रोत है ये थर्ड लार्जेस्ट मतलब ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल ग्रीन हाउस गैस है, ये भी लिख लीजिए, it is third largest green house gas responsible to global warming. ठीक है, जो ये आपका नाइट्रस ऑक्साइड है इसका जो स्रोत है यानी जो सोर्स है वो लिख लीजिए फर्टिलाइजर इंडस्ट्री। ये भी जो है बर्निंग ऑफ फॉसिल्स फ्यूल है, जीवाश्म ईंधनों को जलाने से। मतलब अब जब हमने लिखा कि ये फर्टिलाइजर इंडस्ट्री तो इसका मतलब क्या है, एग्रीकल्चर हो गया है ना, कि एग्रीकल्चर जो है एक तरह से रिस्पॉन्सिबल है नाइट्रस ऑक्साइड को के इमिशन के लिए। अब जो नाइट्रस ऑक्साइड है इसका ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल और अधिक होता है, मतलब मीथेन से भी, यानी ये लगभग जो है मतलब कार्बन डाइऑक्साइड के ही कंपेयर में करें तो कार्बन डाइऑक्साइड से लगभग तीन सौ दस गुना अधिक है पोटेंशियल। ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल तीन सौ दस गुना अधिक है किससे, कार्बन डाइऑक्साइड से। ठीक है, इसका जो लाइफ जो लाइफ टाइम है वो लगभग उसके बराबर है कार्बन डाइऑक्साइड, यानी लगभग एक सौ बीस वर्ष है। लाइफ टाइम जो है एक सौ बीस वर्ष लिख लीजिए इसका, हाँ एक सौ बीस। इसके इसके बाद क्या है आप लिख लीजिए एच एफ सी, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन। देखिए या ओवरऑल लिख लीजिए जी फ्लोरिनेटेड गैसेस हैं, ठीक, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, ये आपका एस एफ, ये सल्फ, ये क्या था पी एफ सी हो गया, एच एफ सी हो गया, तो ये सब यूज कहाँ होते हैं, हम्म रेफ्रिजरेटर में, ठीक है, सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में यूज होते हैं, ठीक है, तो पहले इसके बारे में समझ लीजिए थोड़ा सा हल्का सा। जो सी एफ सी है, ठीक, तो सी एफ सी पहले यूज होता था, ठीक, लेकिन सी एफ सी से क्या हुआ, ये पता चला कि ओजोन लेयर डिप्लीशन में जो है बहुत बड़ा इसका, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से इसको क्या किया, फेज आउट किया गया। उसकी जगह क्या किया गया, एच एफ सी को लाया गया। लेकिन एच एफ सी में भी पाया गया कि क्या है, ये ग्लोबल वार्मिंग के लिए बहुत रिस्पॉन्सिबल है, ठीक। तो इसको किससे रिप्लेस करने की बात चल रही है, इसके लिए कौन सा समझौता हुआ, किगाली, है ना। तो हम लोग जब ओजोन लेयर पढ़ेंगे तो वहां पे इन सब की चर्चा करेंगे। तो एच एफ सी भी जो है कहाँ यूज होता है आपका, रेफ्रिजरेंट की तरह यूज होता है। ये जो आपके जितने भी ये रूम फ्रेशनर होते हैं या बॉडी स्प्रे होते हैं, ठीक है, इन सब में भी इनका जो है यूज होता है। ये अग्नि जो आपका समन होता है, हाँ तो नहीं नहीं, जो अग्नि समन किया जाता है जो मत, हाँ तो उसमें, हाँ फायर एक्सटिंग्विशर में भी जो यूज होता है, ठीक है। सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में यूज होता है। इसी तरह से जो ये अब इनके साथ क्या है कि इनका जो पोटेंशियल है, ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल जो है ये बहुत ज्यादा है, मतलब सबसे ज्यादा है। मतलब वो जितना आपको लिखना हो, हजारों में लिखना हो लिख लीजिए, यानी कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में, ठीक, जैसे ये है आपका एच एफ सी है तो वो लगभग तेरह सौ गुना अधिक है, ठीक है। क्या दिक्कत है, ठीक है, ये लिखिए जरा, ये क्वेश्चन आएगा आपका, green house global warming potential. ये तो हमने गैसेस बता दी कि ये ये गैसेस होती हैं जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। अब ग्रीन हाउस पोटेंशियल क्या होता है, नहीं अरे सॉरी, ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल यानी कि ग्लोबल वार्मिंग सामर्थ्य, Global warming potential, जैसे हमने ये बेसिकली क्या, ये ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल के माध्यम से हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि कोई भी ग्रीन हाउस गैस, ठीक, ग्लोबल वार्मिंग में उसका क्या कंट्रीब्यूशन है, ठीक। जैसे हम लोग बात कर रहे थे ना कि ये इक्कीस गुना है, ये दस गुना है, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए, तो अब इसमें वही वाली बात आएगी, कोई कोई ग्रीन हाउस गैस है, ठीक, वो ग्रीन हाउस गैस कितनी हीट को एब्जॉर्ब करती है, है ना, माने उसकी एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी कितनी है और साथ ही साथ वो कितने समय तक जो है उसको होल्ड कर सकती है, ठीक है। कोई भी ग्रीन हाउस गैस हीट को कितना एब्जॉर्ब करती है और कितने समय तक उसको होल्ड कर सकती है, उसी से उसका जो है पोटेंशियल ग्लोबल वार्मिंग के बारे में पता चलेगा, ठीक। तो जो ये ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल, अभी समझ लीजिए मैं लिखवा दे रहा हूँ, तो जो ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल है ये मेजर किया जाता है कि पहली बात तो सी ओ टू के संदर्भ में मेजर किया जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड के रेफरेंस में, ठीक। कि जैसे मान लीजिए कि कार्बन डाइऑक्साइड है, तो हमने बताया कि कार्बन डाई, मान लीजिए कि इसका लाइफ टाइम कितना है, हंड्रेड ईयर है, ठीक। अब इस हंड्रेड ईयर के संदर्भ में मान लीजिए कि एक टन कार्बन डाइऑक्साइड जो है मान लीजिए रिलीज हुआ, ठीक, जो भी कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हुआ वो कितना मतलब हीट, कितनी हीट को एब्जॉर्ब किया, ठीक। मान लीजिए कि कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में रिलीज हो रहा है, अब वो उसकी हीट एब्जॉर्ब करने की अपनी कैपेसिटी है, उसने जो भी हीट एब्जॉर्ब की है मान लेते हैं कि वो कितनी है, एक यूनिट है, ठीक। और एक अमाउंट जो भी मान लीजिए कि कार्बन डाइऑक्साइड की एक यूनिट मान लीजिए एब्जॉर्ब हुई, मतलब आ, मतलब रिलीज हुई एटमॉस्फेयर में, मतलब वायुमंडल में एक यूनिट कार्बन डाइऑक्साइड हमने जो है रिलीज की, वो एक यूनिट कार्बन डाइऑक्साइड जो है मान लीजिए कि एक यूनिट हीट को जो है क्या किया, एब्जॉर्ब किया, ठीक। अब यदि हम इसी के संदर्भ में देखें कि हम इतने ही मान लीजिए कि जितनी हमने कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज की एक यूनिट, अब एक यूनिट हम यदि मीथेन रिलीज कर रहे हैं, ठीक, वो कितनी हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, ठीक, माने एक टन आपने कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज किया तो वो एक एक यूनिट हीट को क्या किया उसने, एब्जॉर्ब किया, किसने, कार्बन डाइऑक्साइड ने। अब आप एक टन जो है क्या कर रहे हैं, मीथेन यूज कर रहे हैं, एक टन जो है मीथेन जो है आप क्या कर रहे हैं, एटमॉस्फेयर में इमिट कर रहे हैं, यानी उत्सर्जित कर रहे हैं। तो वो एक टन मीथेन जो है कितनी हीट एब्जॉर्ब करेगा, ठीक, इसकी तुलना में। भाई एक हम क्या मतलब जरूरी नहीं है ना कि जितनी कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रही है उतनी ही जो है मीथेन भी रिलीज हो या उतनी ही क्लोरोफ्लोरो भी रिलीज हो, लेकिन हम पोटेंशियल बताने के लिए हम मान ले रहे हैं कि एक टन यदि हम कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज किए तो एक टन कार्बन डाइऑक्साइड जितनी हीट जो है ट्रैप करेगा, ठीक, वो उसको हम मान लेते हैं कि एक है, एक यूनिट है। अब यदि हम जो है सी एच फोर को एक टन ही रिलीज करें, ठीक, तो वो जो है इससे लगभग इक्कीस गुना अधिक हो जाएगा। तो हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं ना, दोनों बराबर रिलीज नहीं हो रहे हैं, जितना जितनी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा है उतना ही ये भी रिलीज हो रहा है, लेकिन हम ये मान रहे हैं कि यदि एक टन मीथेन भी रिलीज होती तो वो कितनी हीट एब्जॉर्ब करती, ठीक, बात समझ में आई। ये कुल मिला के जो ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल है वो किसके संदर्भ में मेजर किया जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड के के रेफरेंस में। कैसे मेजर किया जाता है कि जितनी कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा हीट को एब्जॉर्ब करेगी उसके तुलना में अन्य गैसें कैसे हीट को एब्जॉर्ब कर रही हैं, वही उसका क्या होगा, पोटेंशियल होगा। लिख लीजिए, global warming potential for a gas, global warming potential for a gas is a measure of total energy that a gas absorb over a particular period compared to carbon dioxide. Greenhouse, ये global warming potential for a gas is a measure of a total energy that a gas absorb over a particular period. ठीक, पर्टिकुलर पीरियड यूजुअली जो है आपका हंड्रेड ईयर होता है, ठीक है, कंपेयर टू कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, ये लिखिए, क्या लिखा हिंदी में, ऐसे लीजिए, कार्बन डाइऑक्साइड के संदर्भ में या के तुलना में, है ना, संदर्भ में लिखिए, ठीक है, कोई गैस कितनी ऊर्जा को जो है या हीट को, उष्मा को जो है क्या करती है, अवशोषित करती है, ठीक, वह उसका क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल।
बात समझ में आ गई ना? डेफिनेशन लिखने के लिए नहीं आएगा आपको ये, ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल लिखने के लिए एग्जाम में नहीं आने वाला है इसका, लेकिन क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव आपको आएगा, ठीक है। ये एग्जाम्पल लिख लीजिए, लिख लीजिए। देखिए C O two carbon dioxide has a global warming potential G W P of one, carbon dioxide ठीक का ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल यानी सामर्थ्य जो है एक होता है, ठीक है, एक मान लिया जाता है। And serves as a base line for other and serve as a base line for other global warming potential values. यही इसको लिख, ये वाली बात जो है लिख लीजिए कि भाई सी ओ टू का जो है ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल कितना है, वन है, ठीक। अब इसकी तुलना में वन का मतलब क्या हुआ, ठीक है। अब ये वाली बात इस ये जो है ना, ये इसको अपनी अपनी लैंग्वेज में लिख लीजिए कि एक टन मान लीजिए, लेट एक टन कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक, वो एक टन कार्बन डाइऑक्साइड जो है जो हीट एब्जॉर्ब कर रही है उसको मान लीजिए कि वन यूनिट कर रही है, ठीक। अब एक टन मीथेन जो है उसी की तुलना में एक टन मीथेन यदि उत्सर्जित हो रही हो एटमॉस्फेयर में तो वो, हाँ हीट, यहां तक लिख लिया ना। अब इसको थोड़ा सा विस्तार दे दीजिए फॉर एग्जाम्पल करके इसको कर दीजिए कि मतलब कि मान लिया लेट जो है एक टन कार्बन डाइऑक्साइड जो हीट को जो एब्जॉर्ब कर रही है वो कितना कर रही है, एक यूनिट कर रही है, ठीक। तो then एक टन जो है आपकी मीथेन हो गई या अदर कोई ग्रीन हाउस गैस हो गई, वो कितनी हीट को एब्जॉर्ब कर रही है वो, ठीक है, तो वो कितना हो जाएगा, वो उसका पोटेंशियल हो जाएगा दूसरी गैस का, ठीक है। जैसे मान लीजिए इसका हमने मान लिया पोटेंशियल कितना मान लिया, एक मान लिया, तो अब एक ये अमाउंट तो हमको फिक्स करनी पड़ेगी ना, तो एक टन हमने फिक्स कर दिया, ठीक है। इधर मीथेन को भी एक टन हमने अमाउंट इसकी मात्रा करी और ये हुआ है आपका लगभग इक्कीस गुना उससे ज्यादा हीट जो है क्या करेगी एब्जॉर्ब। अच्छा ये बताइए, यहाँ पे ये लिख लीजिए कि अब किसी का जो किसी मान लीजिए कोई ग्रीन हाउस गैस है, ठीक, यदि उस ग्रीन हाउस गैस का आ, ये ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल क्या है, ज्यादा है, ठीक, यदि ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल ज्यादा है तो वो क्या करेगी ग्लोबल वार्मिंग में, ज्यादा योगदान करेगी, मतलब greater the potential greater the मतलब उसका योगदान होगा, कंट्रीब्यूशन होगा, ठीक है। ये वाला पॉइंट भी लिख लीजिए। एक टेबल बना लीजिए, ग्रीन हाउस गैसेस के नाम लिख लीजिए, ठीक, फिर उनका ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल यानी वैश्विक तापन सामर्थ्य या क्षमता लिख लीजिए, ठीक, एक दूसरा लिख लीजिए लाइफ टाइम, ये लिख लीजिए, ये है ना, ये ये बना लीजिए, मैं नंबर्स बोल दे रहा हूँ, उसको लिख लीजिए। सी ओ टू का जी डब्ल्यू पी लिखिए वन वन लिखिए, लाइफ टाइम हंड्रेड ईयर लिख दीजिए, मतलब ये सौ साल तक जो है एटमॉस्फेयर में बनी रह बनी रह सकती है, ठीक। मीथेन लिखिए, इसका जो है twenty one, methane twenty one, life time लिखिए बारह साल, ट्वेल्व ईयर, ठीक। नाइट्रस ऑक्साइड लिखिए, नाइट्रस ऑक्साइड का तीन सौ दस, लाइफ टाइम लिख लीजिए नाइट्रस ऑक्साइड की वन ट्वेंटी ईयर, ठीक है। ये हाइड्रोफ्लोरोकार्बन यानी एच एफ सी का लिखिए, ये जो इसका जी डब्ल्यू पी है ये एक सौ चालीस से मतलब मतलब बहुत ज्यादा है इसको, मतलब कि ऐसे कर लीजिए एक सौ चालीस से लेके ग्यारह हजार तक कुछ इस तरह से है, मतलब एग्जैक्ट वैल्यू नहीं उसका पता है, लेकिन ये कह सकते हैं कि जो ये है इनका जो है ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल ठीक ठाक है, ठीक है। और देखिए ये जो ये नंबर्स हैं, ठीक, हाँ, ये तीन के आप, ये जो तीन हैं, ठीक, ये तीन मेन कंट्रीब्यूटर हैं, ठीक है, ये नंबर ये तीन के इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। अब जैसे अब इसमें मान लीजिए, जैसे इसका जो नंबर है कि लिख लीजिए, अच्छा इसका लिख लीजिए एच एफ सी का एक सौ चालीस से ग्यारह हजार सात सौ, और जो लाइफ टाइम है one to two seventy year. तो अब इसका कोई मतलब जैसे बहुत ज्यादा यूजफुल नहीं हो जाता ना, वन टू टू सेवेंटी, एक से हाँ, एक से दो सौ सत्तर साल तक, तो कोई मतलब बहुत ज्यादा नहीं रह जाता ना, ये डाटा से ही समझ में आ रहा है। मतलब इन शॉर्ट में आप ये लिख सकते हैं कि ये जो गैसेज हैं इनका जी डब्ल्यू पी जो है आपका ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल क्या है, बहुत ज्यादा है, ठीक। लेकिन चूंकि इनका क्या है, जीवन काल भी छोटा नहीं है, जीवन काल भी बड़ा है, लेकिन अमाउंट इनका बहुत कम है, ठीक है ना। आपने ये क्या क्या जाना कि ग्लोबल वार्मिंग होता क्या है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल गैसेस कौन सी हैं, ठीक, ग्रीन हाउस गैसेस के बारे में जाना आपने, जाना ग्रीन हाउस गैस का जो पोटेंशियल है वो क्या होता है, यहाँ से क्वेश्चन आपको आता है, ठीक है। दूसरा, अब यदि हम जाने कि इसके एविडेंस क्या है, साक्ष्य क्या है ग्लोबल वार्मिंग के, सेम नहीं है, मतलब जैसे लिख लीजिए, अच्छे सेम नहीं है, मतलब वो ऐसे ही डाटा है। हाँ, लिख लीजिए एक सौ, इसका पी एफ सी का लिख लीजिए पैंसठ सौ से six five zero zero to nine two zero zero, पैंसठ सौ से बानवे सौ तक, ठीक है। और एस एफ सिक्स का जो है तेईस हजार नौ सौ लिख लीजिए जी डब्ल्यू, ठीक है। लाइफ टाइम लिख लीजिए इसका पी एफ सी का जो है आठ सौ से पचास हजार और एस एफ सिक्स का जो है बत्तीस सौ पचास। अच्छा, यदि आपसे पूछा जाए कि ग्लोबल वार्मिंग का या क्लाइमेट चेंज का, ठीक, जो भी ये चीजें हो रही हैं उसके एविडेंस क्या हैं, साक्ष्य क्या हैं, ठीक है, लिख लीजिए global evidence of global warming.
ठीक, अब एविडेंस इसके लिखने, साक्ष्य लिखने हैं तो बताने हैं आपको, तो साक्ष्य क्या है इसका, है ठीक, तो हाँ ठीक है, है? अब तो आप लोगों ने फुटकर फुटकर सब बता दिया, मैं क्या बताऊं फिर। तो देखिए जो साक्ष्य आपको लिखना है तो इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है बताने के लिए आप जो I P C C की जो रिपोर्ट आती है, I P C C inter government panel on climate change, क्या होता है I P C C क्या है, है? अंतर सरकार मतलब जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल या समूह कह लीजिए, ठीक है। I P C C क्या है? I P C C नहीं पता? रिपोर्ट तो खूब पढ़ा होगा करंट में, तो करंट में भी नहीं, करंट में क्या पढ़ते हैं, सामने नहीं आया? अरे ऐसे कैसे, यदि ग्लोबल वार्मिंग आई होगी, क्लाइमेट चेंज आया होगा, यदि ये यदि कहीं पढ़ा होगा, गूगल गूगल से मत पूछे फिर मैं क्या बताऊंगा, गूगल तो सब बता देगा। तो जब भी आप पढ़ेंगे ठीक, तो I P C C के बारे में आएगा ही आएगा आपका, ठीक है, बिना उसके जो है मतलब ये बताना ही चाह रहा था कि एविडेंस आने ग्लोबल वार्मिंग के साथ लिखना है या ग्लोबल वार्मिंग क्लाइमेट चेंज के बारे में कुछ भी आपको बताना है तो I P C C को ही कोट करिए। मैंने उसके जो डेटा है, मतलब कोई नंबर्स देना है कि इतना डिग्री बढ़ गया, इतना हो जाएगा, उतना हो जाएगा, तो उसके लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट जो आपको प्रमाणिक डाटा डाटा मिलेगा वो कहाँ से मिलेगा, I P C C की रिपोर्ट से, ठीक है। मैं I P C C अभी बता दूं कि बाद में बता दूंगा, बस थोड़ा सा जान लीजिए कि I P C C जो है inter government governmental panel on climate change इसका नाम है, ठीक। ये जो है यू एन ओ की एक तरह से बॉडी है, ठीक, जिसका निर्माण जो है, जिसका गठन जो है ये आपका United Nation Environmental Programme U N E P, ठीक, यू एन ई पी और डब्ल्यू एम ओ यानी वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने जो है मिलकर, ठीक, कब किया था, नाइनटीन एटी एट में इसका गठन किया था।
यू एन ओ की बॉडी है एक तरह से, और ये ये जो इसका गठन हुआ है इसको जो है यू एन ई पी और डब्ल्यू एम ओ, ठीक, दोनों ने मिलकर नाइनटीन एटी एट में जो इसका क्या किया था, गठन किया था, I P C C, ठीक, inter governmental panel on climate change. ये बना था कब आपका, ये ऐसे से कर लीजिए कि ये एक ये है आपका यू एन बॉडी है, ठीक, और ये जो है इसका गठन U N E P plus W M O ने जो है कब किया था, नाइनटीन एटी एट में, ठीक। ये I P C C करता क्या है, ठीक, ये जो है जो क्लाइमेट चेंज है, तो क्लाइमेट चेंज के पीछे का जो साइंस है, है ना, उस उससे उस पर क्या करता है, ये रिपोर्ट जारी करता है, ठीक। ये पहले समझ लीजिए, लिखिएगा नहीं, नहीं तो फिर गलत कर देंगे क्वेश्चन, फिर मैं नहीं जानता। ये क्या करता है बेसिकली, ये काम करता है क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है उसके पीछे साइंस क्या है, उसको मिटिगेट कैसे किया जा सकता है, और उसके जो है जो इफेक्ट पड़ रहे हैं, यानी क्लाइमेट चेंज का प्रभाव क्या पड़ रहा है, ठीक, उसको कम कैसे किया जा सकता है, और क्लाइमेट चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है उसके पीछे का साइंस क्या है। तो साइंस यानी क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो टेम्परेचर बढ़ रहा है तो क्यों बढ़ रहा है, घट रहा है तो क्यों घट रहा है, ये सब बताता है। प्लस उससे जो है प्रभाव जो पड़ रहे हैं उसको बताता है, और प्लस जो है क्या करता है उसको कैसे कम किया जा सकता है, ये उपाय बताता है। लेकिन I P C C खुद कोई रिपोर्ट नहीं बनाता है। रिपोर्ट मतलब जो है, जैसे कोई ऐसा नहीं है कि I P C C बैठे उसके चार लोग रिसर्च किए, मतलब कोई रिसर्च नहीं करता है। जैसे मान लीजिए क्या है, जैसे कि हम लोग जैसे क्या कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए क्लाइमेट चेंज पढ़ा रहे हैं, है ना, तो कोई रिसर्च तो कर नहीं रहे हैं, किसी ने लिखा बनाया उसी को हम जाकर रिप्रोड्यूस कर दे रहे हैं, बता दे रहे हैं, समझ लिए, है ना। तो इसी तरह से I P C C जो है ये कोई खुद रिसर्च नहीं करता है कि इसके साइंटिस्ट मतलब इसने भेजा, देखा, टीम गठित की, कमेटी बनाई कि वो जाए देखे कि ऑब्जर्व करे कि टेम्परेचर बढ़ रहा है कि नहीं, तो ऐसा कुछ नहीं करता है। ये क्या करता है, जो अन्य लोग हैं, ठीक, जैसे साइंटिस्ट हैं, है ना, वो लोग जो रिसर्च किए उन्हीं को क्या करता है, एक तरह से जो है एक रिपोर्ट बना देता है, ठीक है, उनको एक तरह से कलेक्ट करके उसको प्रोड्यूस कर देते हैं, ठीक। तो ये लिख सकते हैं कि ये स्वयं कोई रिसर्च नहीं करता है, I P C C climate change के ऊपर कोई रिसर्च नहीं करता है खुद, ठीक। ये क्या करता है, जो अनेक साइंटिस्ट हैं उनकी जो रिसर्च को क्या करता है, रिपोर्ट के फॉर्म में बना देता है।
ये जो आपका आई सी सी है, इसकी जो रिपोर्ट है वो जो रिपोर्ट जारी होती है वो असेसमेंट रिपोर्ट है ना, आकलन रिपोर्ट के फॉर्म में मतलब इसकी रिपोर्टें आती हैं, असेसमेंट रिपोर्ट। ठीक, असेसमेंट रिपोर्ट जो है इसकी असेसमेंट रिपोर्ट लिख लीजिए, जो ये रिपोर्ट जारी करता है, जो हमने क्या किया बताया कि ये कोई कोई रिसर्च नहीं करता है, क्लाइमेट चेंज के ऊपर कोई रिसर्च नहीं करता, बल्कि जो अन्य साइंटिस्ट हैं, हजारों साइंटिस्ट जो अपना काम करते हैं, उनकी उनके कामों को जो है, ठीक, ये क्या करता है, रिपोर्ट के फॉर्म में बना के इसको जारी कर देता है। ठीक है, क्लियर है ना बात ये। मान लीजिए जैसे कोई रिपोर्ट, मान लीजिए कि आई पी सी सी ने कोई रिपोर्ट जारी किया, उसमें मान लीजिए बता दिया गया कि भाई टेम्परेचर जो है पाँच दो डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाएगा इस सेंचुरी के लास्ट में, तो उसके लिए आई पी सी सी मतलब क्या है कि आई पी सी सी ने कोई रिसर्च नहीं की, मतलब साइंटिस्ट हैं, नासा है, कोई और ऑर्गेनाइजेशन है, है ना, तो उनके अपने रिसर्च चल रहे हैं, या मान लीजिए सेटेलाइट के माध्यम से कुछ अपना रिसर्च चल रहा है, तो उससे जो ऑब्जर्वेशन निकले, ठीक, उनको लेके इसने जो एक अपना काम करके रिपोर्ट बना दिया। ठीक, तो ये जो रिपोर्ट होती है जो आई सी सी जारी करता है, आई पी सी सी जारी करता है, उसको बोलते हैं असेसमेंट रिपोर्ट या आकलन रिपोर्ट। ठीक, तो ये अभी तक जो है आपकी कितनी आकलन रिपोर्ट आ चुकी है, लगभग लगभग नहीं, छह मतलब असेसमेंट रिपोर्ट आ चुकी है। ए आर वन, ठीक, ए आर टू, ऐसे करके जो है इस समय जो लेटेस्ट आई है ए आर सिक्स आई है, असेसमेंट रिपोर्ट सिक्स ये आई है आपकी। कब आई है? ऐसे कह रहे थे कि नहीं पता है, पढ़े हैं। अप्रैल, जैसे देखिए बताने के लिए बहुत कुछ है, जैसे ये जो रिपोर्ट जारी होती है, ठीक, ये रिपोर्ट जारी करने के लिए वर, वर्किंग ग्रुप बनाया जाता है। आई पी सी सी में जो है क्या होता है, कार्य समूह मान लीजिए बनाया जाता है। ठीक, तो ये वर्किंग ग्रुप जो है, हमने क्या बताया कि जो एक आई पी सी सी है वो तीन चीजों पे काम करती है, साइंस बिहाइंड the मतलब क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट चेंज के पीछे जो विज्ञान है वो क्या है, फिर दूसरा है कि उसका जो है प्रभाव क्या, इफेक्ट क्या क्या पड़ रहा है, और तीसरा है कि उसका मिटिगेशन कैसे किया जा सकता है, उसका समन कैसे किया जा सकता है ग्लोबल। इस इस काम के लिए जो ये ए आर रिपोर्ट है आपका असेसमेंट रिपोर्ट, ये तीन वर्किंग ग्रुप होते हैं, working group one, working group two, working group three. ठीक, तीन मतलब आई पी सी सी में तीन ग्रुप होगा, ये तीनों ग्रुप जो है क्या करेंगे, रिपोर्ट बनाएंगे। ठीक, ये वाला क्या करेगा, वर्किंग ग्रुप वन जो है एक रिपोर्ट बनाएगा, ये सब लिखने की बात नहीं है, ये सब क्या करिएगा लिख के, मतलब थोड़ा सा समझ लीजिए कि अब हमें बताना क्या था, एविडेंस हम उधर बताने जा रहे थे, लेकिन अब ये आ गया, यही थोड़ा सा। तो ये ए आर मतलब असेसमेंट रिपोर्ट बनना है, ठीक। तो अब मान लीजिए कि ये असेसमेंट रिपोर्ट सिक्स अभी बनी, ठीक, तो ये एक इसकी जो है क्या चली, साइकिल चली, एक इसका चक्र चला है ना, असेसमेंट रिपोर्ट सिक्स की जो साइकिल, तो उसमें क्या हुआ, एक वर्किंग ग्रुप वन बना, वर्किंग ग्रुप टू बना, वर्किंग ग्रुप थ्री बना। तो अभी तीन रिपोर्ट बनी, तीनों रिपोर्ट अलग अलग समय पे जारी की जाएंगी। ये वर्किंग ग्रुप वन ने जो रिपोर्ट जारी की उसका वो क्या होगा, साइंस ऑफ क्लाइमेट चेंज, ठीक, साइंस ऑफ क्लाइमेट चेंज की जारी की। ये जो वाली रिपोर्ट ए आर सिक्स की जो पहली रिपोर्ट थी, फर्स्ट रिपोर्ट जो थी ए आर सिक्स में, वो दो हज़ार इक्कीस में आ गई थी, ठीक, कि क्लाइमेट चेंज के पीछे साइंस क्या है, ठीक। जो ये फर्स्ट रिपोर्ट हो गई, ये जो सेकेंड रिपोर्ट थी ये आई है आपकी दो हज़ार बाईस मार्च में आई है, ठीक। ये सेकेंड रिपोर्ट क्या करेगी, हमने बताया कि ये बताएगी इफेक्ट क्या क्या हो रहे हैं क्लाइमेट चेंज के, प्रभाव है ना, प्रभावों पे चर्चा करेगी कि सी लेवल इंक्रीज हो रहा है या मान लीजिए जो भी एक्स वाई जेड है। और ये वाली जो ग्रुप तीन है ये ओवरऑल मिटिगेशन पे रिपोर्ट जारी करेगा। तो ये इसकी जो ये ए आर सिक्स की जो तीसरी रिपोर्ट है वो अप्रैल दो हज़ार बाईस में आ गई थी। ये बात समझ गए। अब कुल मिला के यहाँ पे तात्पर्य ये है बताने का, ये जो रिपोर्ट है, ठीक, ये जो समय समय पे जो I P C C report जारी करता रहता है, उनसे जो डाटा हमें मिलेगा वही जो है हमें क्या करेगा, एविडेंस प्रदान करेगा। यदि हम उनसे बात, भाई जब वो कर क्या रहा है, वो I P C C यही तो कर रहा है ना, ग्लोबल वार्मिंग के कारण क्या, ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव क्या है, उसको भी यदि यदि हम वहीं से चले जाएं और वहीं से चीजों को ले लें तो हमारा क्या हो जाएगा, पूरा एकदम आंकड़ों के साथ हमारा जो है आंसर या हो जाएगा या तथ्य हो जाएंगे, ठीक है ना। I P C C ने क्या किया, एक तो असेसमेंट रिपोर्ट जारी करता है एक टाइम इंटरवल के बाद। ये जो रिपोर्ट होती है यही जो है आपका यूनाइटेड नेशन क्या है, U N F C C, पूरा फॉर्म, फुल फॉर्म क्या है, framework, ठीक है, यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क, ठीक है, यू एन एफ सी सी जो है उस पे जैसे जब भी कोई उसकी कोप, जो कॉप आपका होता है, ठीक, तो उससे पहले उससे पहले जो है ये I P C C का रिपोर्ट जारी होता है, उसी रिपोर्ट के आधार पे वो लोग जो है क्या करते हैं, किसी एग्रीमेंट पे जाते हैं। जैसे इससे पहले ये ए आर सिक्स है, ठीक, ए आर सिक्स से पहले ए आर फाइव आया था, ठीक, उस ए आर फाइव के आधार पे ही जो है आपका दो हज़ार पंद्रह में जो है जो पेरिस कन्वेंशन हुआ था, पेरिस समझौता हुआ था, ठीक, वो इसी ए आर फाइव जो उसका क्या बनी, बेस बनी, मतलब जो असेसमेंट रिपोर्ट फाइव थी वो पेरिस कन्वेंशन के लिए क्या बनी, ये आधार का काम की, ठीक है, ये बात समझ गए। ये I P C C के बारे में मोटी मोटी बातें हुई, इसको हम लोग बाद में डिटेल में देखेंगे क्या इसमें किया जा सकता है। देखिए क्वेश्चन आपका यहीं से आएगा, यहाँ I P C C पे डायरेक्ट कोई क्वेश्चन आएगा तो ये जितने पॉइंट हैं उन्हीं पे आएगा। ये यू एन एफ सी सी वाला जो एक पॉइंट हो गया, समझ में आ गई बात ये। देखिए evidence of global warming, global warming के साथ, ठीक है, देखिए according to the I P C C fifth assessment report दो हज़ार चौदह, I P C C के according to I P C C fifth assessment report A R five दो हज़ार चौदह, ठीक, दो हज़ार चौदह में ये रिपोर्ट आई, दो हज़ार पंद्रह में जो है आपका क्या हुआ, तो लिख लीजिए, the average combined land and ocean surface temperature has increased by average combined land and ocean surface temperature, ठीक है, has increased by zero point eight five degree centigrade over the period of eight five degree centigrade over the period of अठारह सौ अस्सी से दो हज़ार बारह, ठीक है। I P C C की रिपोर्ट के अनुसार स्थल और समुद्र का, ठीक, औसत स्थल और समुद्र की सतह का औसत जो है तापमान में दशमलव आठ पांच डिग्री सेंटीग्रेड की वृद्धि हुई है, तब से अठारह सौ अस्सी से लेके दो हज़ार बारह के बीच में। ठीक है, ये तो हो गई आपने उस समय बताया था, लेकिन जैसे अभी लेटेस्ट क्या बताया है, जैसे हमने बताया कि ये ये तो ये असेसमेंट रिपोर्ट जा, जारी होती है, ठीक। एक और रिपोर्ट होती है उसको बोलते हैं स्पेशल रिपोर्ट, ठीक है, I P C C ही जारी करता है स्पेशल रिपोर्ट, मतलब विशेष रिपोर्ट जारी करता है। तो जैसे स्पेशल रिपोर्ट जैसे क्या जारी किया है इसने, अभी एक जारी किया है कि दो चीजों पे जारी किया है कि एक जारी किया है कि स्पेशल रिपोर्ट वन पॉइंट फाइव, समझ लीजिए इसको रिपोर्ट ये सब पढ़ लेंगे इसको हम लोग, जैसे स्पेशल रिपोर्ट वन पॉइंट फाइव, ठीक, उसका मतलब क्या हुआ कि यदि हम जो है पृथ्वी के मतलब जो ये ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन से जो टेम्परेचर बढ़ रहा है उसको एक दशमलव पांच डिग्री सेंटीग्रेड पे रोक दें, ठीक, एक दशमलव पांच डिग्री सेंटीग्रेड पे रोक दें, कहाँ मतलब किस बेस पे? बहुत आपको बुक्स आप पढ़ेंगे ना तो कुछ मतलब उल्टा सीधा सब लिखा रहता है, मतलब जैसे देखिए मतलब चीजें कुछ क्लियर होनी चाहिए, जैसे एक दशमलव पांच एक दशमलव पांच डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक ना बढ़ने दें, इसका क्या मतलब है? नहीं, ये मतलब है कि एक आपका प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो समय था, यानी औद्योगिकीकरण के पहले का समय, यानी लगभग अठारह सौ पचास के आसपास जो टेम्परेचर था, ठीक है, उस समय के टेम्परेचर से जैसे मान लीजिए कि सपोज करिए कि चौदह डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर था, ठीक, प्री मतलब जो है, ठीक, पूर्व औद्योगिकरण के समय, प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन के समय आपका टेम्परेचर कितना था, चौदह डिग्री सेंटीग्रेड। तो इस चौदह डिग्री सेंटीग्रेड में एक दशमलव पांच डिग्री सेंटीग्रेड की वृद्धि, इससे ज्यादा वृद्धि न होने पाए, मतलब जो पूर्व औद्योगिक औद्योगिक काल में जो टेम्परेचर था उस समय के टेम्परेचर से एक दशमलव चार एक दशमलव पांच से अधिक न बढ़े। बात समझ में आई? कौन आप आप नहीं, आपको मैं गलत नहीं कह रहा हूँ, मतलब वो ये जैसे ये बात जो है, जैसे ये पूर्व औद्योगिक, ये आपका टर्म यूज होना चाहिए, जैसे जब हम ये बात करते हैं ना कि एक दशमलव पांच, अब जैसे वो इतना कॉमन हो गया है कि एक दशमलव पांच डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक ना होने पाए, एक दशमलव पांच डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक ना होने पाए मतलब वो बेस क्या है, प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो टाइम है, पूर्व औद्योगिकरण का जो समय है, वो उस समय जो टेम्परेचर था। बात समझ में आ गई? तो स्पेशल रिपोर्ट ये आई, तो ये कहती, ये रिपोर्ट जो कहती है वो ये कह रही है कि दो हज़ार सत्रह तक जो है टेम्परेचर एक डिग्री सेंटीग्रेड जो बढ़ चुका है, यानी प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन से के समय से, मतलब जैसे हमने यहाँ पे क्या एक उसमें भी टाइम स्टैम्प दिया था ना जो दशमलव आठ पाँच अठारह सौ अस्सी मान लीजिए दिया था, तो अठारह सौ अस्सी से अब तक जो है एक डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ चुका है। जैसे ये पॉइंट एट फाइव भी ये आज से सात साल पहले की रिपोर्ट है। अभी जो स्पेशल रिपोर्ट आई है वन पॉइंट फाइव, ठीक, स्पेशल रिपोर्ट वन पॉइंट five जो आई है तो ये कह रही है, अठारह में आई है, तो ये कह रही है कि एक डिग्री सेंटीग्रेड जो है आपका टेम्परेचर बढ़ चुका है। आपको उसको होल्ड कितना करना है, वन पॉइंट फाइव तक, ठीक है। अब एक डिग्री जो बढ़ा हुआ उसके लिए आपने क्या किया है, कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन किया है, ठीक। तो अब उसमें जो है जो भी मतलब कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन करना है वो मैक्सिमम आपने क्या किया है, कर चुके हैं, ठीक। जब मैक्सिमम कर चुके हैं, अब बहुत थोड़ा सा, अब जिस रेट से इमिशन कर रहे हैं वो आप ज्यादा ही करेंगे, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, उस इमिशन को रोकना पड़ेगा। जैसे आप पॉइंट फाइव ही तो आपके पास बचा हुआ है ना, पॉइंट फाइव से ज्यादा नहीं बढ़ने देना। खैर ये वाले पहले बात जो हम लोग लिख रहे हैं वहां पे चले तो ज्यादा वो हो जाएगा। क्या है, टेम्परेचर इतना बढ़ा, एक स्पेशल रिपोर्ट से कह दीजिए कि एक डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर बढ़ा, ठीक है। दूसरा पॉइंट लिख लीजिए, एज पर नासा, नासा के अनुसार concentration of C O two, NASA, अरे ऐसे देखिए नासा के अनुसार, नासा क्या कहता है देखिए, नासा कहता है कि जो आपका प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो समय है, ठीक, उस समय जो आपका ये था सी ओ टू का कंसंट्रेशन था वो दो सौ साठ P P M P P M था, ठीक। ये जो है सी ओ टू का कंसंट्रेशन दो हज़ार सोलह में जो है ये लगभग हो गया है चार सौ पी पी एम, ठीक है। बस इतनी बात लिखी है।
दो सौ साठ में दो सौ अस्सी से ये ईयर वही अठारह सौ अस्सी लिख लीजिए, ठीक है ना। तीसरा एक पॉइंट लिख लीजिए, और इसके क्या जो साक्ष्य हैं लिख लीजिए कि atmosphere and ocean has warmed, मतलब वायुमंडल और जो है जो समुद्र है वो क्या हुआ है, गर्म हुआ है, ठीक है। Atmosphere and oceans have warmed, ठीक। Amount of snow and ice have diminished, मतलब मतलब जो सी लेवल हैज इंक्रीज्ड या राइजन लिख दीजिए, डिमिनिश्ड हो गया है, ठीक है। मतलब समुद्र स्तर में गिरावट देखी गई है, हुई है, ठीक, वृद्धि हुई है, और कंसंट्रेशन ऑफ जो है ग्रीन हाउस गैसेस क्या हुआ है, इंक्रीज हुआ है। कुल मिला के ग्लोबल वार्मिंग क्या हो रही है, हो रही है, ठीक है। अब अच्छा इसके इम्पैक्ट क्या होंगे, प्रभाव बताइए, आप लोग तो ज्ञानी हैं। हम्म अच्छा, एक्चुअली इम्पैक्ट इम्पैक्ट में पहले एक सिंपल वो लिख लीजिए जरा कि क्या क्या हो इससे होगा, फिर मैं इसके जो डेटा है जो मैं अपने हिसाब से बताना है। देखिए इसमें एक्चुअली वो कह रहा है दो चीजें हैं। एक है कि आप मतलब सपोज करिए कि आंसर आ गया ग्लोबल वार्मिंग लिखने के लिए, तो उसको एक क्रम में आप लिख दें, है ना, कि भाई ग्लोबल वार्मिंग ये होता है, ग्लोबल वार्मिंग का ये जो है क्या है, इसके ये एविडेंस है, ये इसके कारण है, ये इसके प्रभाव है, ठीक। एक चीज ये हो गया। अब मान लीजिए कि हम जो है फिर उसमें एक छोटी छोटी चीजें होंगी, उनके डेटा हो गए कि किसके, जैसे ग्लोबल मान लीजिए कि समुद्र के जल स्तर में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है, वो किस रेट से हो रही है, कितनी हो रही है, I P C C की रिपोर्ट क्या कहती है, तो वो फिर वो एक एक चीज होगी। लेकिन इम्पैक्ट आप लिखेंगे तो एग्रीकल्चर पे क्या पड़ता है, समुद्र जल में, ठीक है, ये सब चीजें लिख लीजिए पहले ऐसे। इम्पैक्ट जो है इसका क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है लिख लीजिए, ऐसे लीजिए, सी लेवल का जो है राइज होना, जल समुद्र जल स्थल का स्तर का बढ़ना। तो अब ये जो सी लेवल है, सी वाटर लेवल है आपका, ठीक, वो कैसे बढ़ेगा, समुद्र जल स्तर कैसे बढ़ेगा, दो रीजन इसके हो सकते हैं। समुद्र के जल का स्तर बढ़ने का दो रीजन हो सकते हैं। एक क्या हो जाए, उसका थर्मल एक्सपेंशन हो, यानी कि समुद्र के जल का ही तापमान बढ़े, तो तापमान बढ़ेगा तो वो क्या होगा, एक्सपेंड होगा, ठीक। तो एक ये रीजन हो सकता है। एक हो जाएगा क्या, यदि आइस ग्लेशियर की क्या हो, मेल्टिंग हो, तो उससे जो है पानी आएगा तो क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, ठीक। समुद्र जल स्थल में क्या नहीं समझ, क्या कोई दिक्कत हो रही है, मतलब जो समुद्र का जो जल स्तर है उसमें वृद्धि जो हो रही है, यानी सी लेवल में जो राइज हो रहा है, उसके दो रीजन है। क्या है, एक thermal expansion of sea water है, ठीक, समुद्र के जल का तापमान बढ़ने की वजह से, दूसरा है आइस मेल्टिंग से। इसको लिख लीजिए, दूसरा लिख लीजिए अब इसमें भी जैसे डेटा है, अब एक्चुअली क्या है, जब हम लोग I P C C की रिपोर्ट करेंगे, जैसे ये वन पॉइंट फाइव जो रिपोर्ट है, ठीक, तब बिखर जाए, मतलब इतना बिखर इसमें बहुत पास हो जाएगा, आप क्वेश्चन तो ऑब्जेक्टिव सही कर ले जाओगे, लेकिन जब कोई मेंस के लिए लिखना होगा तो समझ में नहीं आएगा कि किधर जैसे कहाँ से लिखें, क्या लिखें, कैसे लिखें। तो ये पॉइंट लिखना जरूरी है। आपने जैसे इम्पैक्ट लिखा ना, समुद्र के जल स्तर में जो है क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है, ठीक, तो वृद्धि हो रही है, ये दो रीजन आपने एक कॉम्पैक्ट लिखा है कि एक thermal expansion of sea water हो रहा है और एक जो आइस मेल्ट हो रही है उससे हो रही है, ठीक है। अब जैसे ये ये ऐसे सिंपल ऐसे किनारे में भी ऐसे लिखा जाता है ना, आप तो पूरा जो है रफ ही काम करती है यहाँ पे, तो आप फिर हो जाती है कंफ्यूज जब पेयर बनाती है तो। जैसे कुछ काम होता है जब क्लास में टीचर पढ़ा रहे होते हैं तो कुछ काम होता है कि वो बहुत सारी एक्स्ट्रा बातें बताना पड़ता है, तो जो एक्स्ट्रा बातें होती बातें होती है उसको ऐसे साइड में लिख लिया जाता है, है ना, तो वो ऐसे काम आते हैं, उसको फिर यूज किया जाता है। तो जैसे ये है कि हम मान लीजिए कि जैसे हम देखें कि हमारे समुद्र के जल स्तर में कितनी वृद्धि हुई है, है ना, तो इसका भी अपना एक डाटा है, तो लिख लीजिए जरा। देखिए इसके बारे में दो बातें हैं जो ये आई सी सी की रिपोर्ट है, वो है कि यदि हम एक पॉइंट पाँच डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर को इक्कीसवीं सदी के अंत तक जो रोक देते हैं, मतलब इक्कीस सौ जो ईयर आपका स्टार्ट होगा उस समय तक यदि हम प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन के का जो टेम्परेचर था उससे सिर्फ जो एक दशमलव पांच की वृद्धि करते हैं, ठीक, तब जो है हमारे सी लेवल में जो वृद्धि होगी वो होगी तीस से साठ सेंटीमीटर। आज का जो सी लेवल है उससे जो है, जैसे ये हम इसको फॉलो कर लिए, यदि जो है एक दशमलव पांच डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर के लक्ष्य को यदि हम पा लेते हैं, यानी इतना टेम्परेचर इक्कीसवीं सदी तक रोक लेते हैं, तब हमारा जो है समुद्र स्थल वर्तमान से तीस से साठ सेंटीमीटर बढ़ेगा। ये बात समझ में आ गई। यदि ऐसा नहीं कर पाते हैं, ठीक, तो जो हमारे सी लेवल में इंक्रीज जो वृद्धि होगी सेंटीमीटर, मतलब कि यदि हम जैसे लक्ष्य दिया गया ना कि नेट जीरो इमिशन करना है दो हज़ार पचास तक, I P C C one point five क्या कहती है कि कि आप जो है जो इमिशन हो रहा है ग्रीन हाउस गैसेस का उसको दो हज़ार पचास तक जो है आप क्या करिए, नेट जीरो करिए, ठीक।
और क्या करिए, दो हज़ार बत्तीस तक जो है दो हज़ार दस के इमिशन जो हो रहा था जितना, उसका जो है फिफ्टी परसेंट करिए, ठीक है। तो ये सब जो टारगेट दिए गए ये सब कर लिया जाएगा, तब आपका टेम्परेचर जो है प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन से एक दशमलव पांच डिग्री सेंटीग्रेड पे रुक जाएगा। जब ऐसा हो जाएगा तब भी समुद्र के जल स्तर में हमें कितनी की वृद्धि होगी, तीस से साठ सेंटीमीटर की। अब यदि ऐसा नहीं कर पाते हैं आप, ठीक, यदि आप ऐसा नहीं कर पाते हैं और क्या करते हैं, जिस रेट से आप इमिशन कर रहे हैं आज हो रहा है, यदि उसी रेट से इमिशन होगा, उसी रेट से उत्सर्जन होगा, तो समुद्र के स्तर में जो वृद्धि होगी एक पॉइंट एक मीटर हो जाएगी इक्कीसवीं सदी आज के स्तर से, ठीक, एक दशमलव एक मीटर। समझ आई बात? यदि आप सब कुछ मतलब जैसे ये तो हम आप कह नहीं सकते हैं कि ऐसा है कि तुम लोग सब कुछ जो है सब कंट्री बिल के जो है प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो टेम्परेचर था उतना ले आओ, वो संभव नहीं है। तो ये कहा गया कि भाई ठीक है, आप कम से कम उतना वृद्धि करो कि एक दशमलव पांच से ज्यादा की वृद्धि ना हो उस समय के टेम्परेचर से, ठीक। तो इसके इसको करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, नेट जीरो इमिशन करना पड़ेगा दो हज़ार पचास तक सभी देशों को। नेट जीरो इमिशन का मतलब क्या होता है, मतलब जितना ह्यूमन एक्टिविटी से कार्बन डाइऑक्साइड या ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन हो रहा है, उतना ही जो है नेचुरल या आर्टिफिशियल माध्यमों से उसका क्या हो जाए, सिंक हो जाए, उसको एटमॉस्फेयर से जो क्या कर लिए बाहर भी निकाल दिया जाए। तो इस तरह की जो व्यवस्था क्या, साढ़े ग्यारह कहा था, अच्छा कोई बात, आप ही नए हैं और आप ही जो है पहले, एक तो बड़ा कॉम्प्लेक्स टॉपिक है ना ये चल रहा है। बात समझ में आ गई? अब ये जो बात मैंने बताई, ठीक, ये मैंने अपने से नहीं बताई, ये जो मैं बात कर रहा था ना स्पेशल रिपोर्ट, ठीक, तो लिख लीजिए ये ये डाटा जो कहाँ से आया आपका, ये है आपकी, उसका नाम है special देखिए सी सी लेवल में इंक्रीमेंट हो रहा है, ओशियन पे प्रभाव पड़ रहा है, तो ओशियन पे क्या क्या प्रभाव पड़ेगा मेल्टिंग से, उसका एक तो पहले रिपोर्ट का नाम लिख दीजिए, स्पेशल रिपोर्ट ऑन ओशियन, जो रिपोर्ट आई थी I P C C की, ठीक, special report on ocean and cryosphere, cryosphere cryo हिममंडल, ठीक है, क्रायोस्फीयर इन चेंजिंग क्लाइमेट, ठीक है, ये दो हज़ार उन्नीस में रिपोर्ट आई थी, ठीक। S R O C C, ठीक, I P C C की रिपोर्ट आई, स्पेशल रिपोर्ट, ठीक, आ, मतलब ये क्लाइमेट चेंज पे, उसमें भी ओशियन पर, क्रायोस्फीयर पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, ठीक, क्रायोस्फीयर को मतलब बोलते हैं हिममंडल, ठीक। तो <clears throat> अब देखिए यहाँ से इम्पैक्ट आपको क्या पता चल गया कि आपने सी लेवल पे बताया, ओशियन पे क्या होगा, सी लेवल पे, सी लेवल पे आपने बताया कि भैया आप यदि एक दशमलव पाँच पाँच डिग्री सेंटीग्रेड के कंट्रोल में रहते हैं तो भी आपका समुद्र के स्तर में कितनी वृद्धि होगी, तीस से साठ सेंटीमीटर। यदि आप कंट्रोल नहीं कर पाते हैं तो एक दशमलव एक मीटर की वृद्धि हो जाएगी। अब ऐसा होगा, ठीक, अब समुद्र स्तर में यदि ऐसी वृद्धि होगी, ठीक, तो क्या प्रभाव पड़ेगा, इसी का सब पॉइंट कर लीजिए। समुद्र समुद्र के जल स्तर में यदि वृद्धि हुई, हमने ये मान लिया कि ये जो आपने यहाँ पे लिखा है ना, ये डेटा, ये डेटा वाला तो लिखा ही है आपने एक दशमलव, ये लिख लीजिए, this data according to special report on ocean and cryosphere, है ना, और in changing climate report of I P C C, मतलब कि यह जो आंकड़ा है या साक्ष्य है ये कौन है, I P C C की रिपोर्ट के अनुसार है। I P C C की स्पेशल रिपोर्ट ऑन ओशियन कर लीजिए खाली, special report on ocean and cryosphere, उसके आधार पर ये डेटा आपको मिला है, ठीक। अब यदि ऐसा होगा तो सबसे ज्यादा क्या प्रभावित होगा, कोस्टल एरिया, ठीक। यदि सी लेवल इंक्रीज करेगा तो कोस्टल जो आपके तटीय क्षेत्र हैं, कोस्टल एरिया क्या होंगे, सबमर्ज कर जाएंगे, डूब जाएंगे, उससे क्या होगा, कोस्टल एरिया डूबेंगे। इसके बाद कोस्टल एरिया की जो बायो, जो कोस्टल एरिया का जो इकोसिस्टम है, ठीक, जैसे कि मान लीजिए कि जो मैंग्रोव है, है ना, या कह लीजिए कि तटीय जो पर्यावरण है, पारिस्थितिकी है, उसका क्या होगा, विनाश होगा। हाँ, कोस्टल इकोसिस्टम या कोस्टल बायोडाइवर्सिटी, ठीक है। अब जो कोस्टल एरिया में एग्रीकल्चर होता है उसके ऊपर भी प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। जो बहुत सारे जो हैं, ये भी ये सब चीजें होंगी तो जो बहुत सारे द्वीपीय देश हैं, है ना, जो आइलैंड कंट्री है, वो क्या हो जाएंगी, सबमर्ज हो जाएंगी। इसका एक बहुत अच्छा उदाहरण कौन सा है आपका, जो इंडोनेशिया है, जकार्ता, उसकी कैपिटल कहाँ है, जकार्ता है। वो अपनी कैपिटल कहाँ ले जा रहा है, शिफ्ट कर रहा है, बोर्नियो में ले जा रहा है, कहाँ पे देख लीजिएगा आप लोग, बताया था। अरे मतलब कि ये जो कोस्ट, जो आइलैंड है वो डूबेंगे, ठीक है, एक दशमलव एक मीटर से, जिनका बहुत सारे है ना कि वो इतना सी लेवल इतना ऊंचा नहीं है, जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो वो डूबेंगे। जकार्ता बहुत तेजी से जो है क्या हो रहा है, डूब रहा है, इसीलिए उसको जो है उसकी राजधानी वहां से बदली जा रही है, ठीक है। ये एक इफेक्ट हो गया। दूसरा प्रभाव इसका लिखिए, दूसरा प्रभाव लिखिए, इसी रिपोर्ट के आधार पर लिख लीजिए, ठीक है। जो क्रायोस्फेयर है, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग का क्रायोस्फेयर पे क्या प्रभाव पड़ रहा है, हिम हिममंडल पर, क्रायोस्फेयर यानी हिममंडल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो हिममंडल है तो क्या होगा, वो मेल्ट करेगा, प्रभाव तो यही पड़ेगा ना। लेकिन आपसे एग्जाम, हिममंडल क्या होता है, सबसे पहले लिख लीजिए हिममंडल, cryosphere, the frozen water part of the earth water system, क्रायोस्फीयर उन सभी मतलब जो है फ्रोजन, फ्रोजन को क्या कहते हैं हिंदी में? जमा हुआ, ठीक है, जमे हुए जल को जो है क्या कहते हैं? क्रायोस्फीयर कहते हैं। हाँ, बहुत सही। पृथ्वी के जलीय भाग के जले जमे हुए सिस्टम को जो क्या बोलते हैं? क्रायोस्फीयर बोलते हैं। इसके एग्जाम्पल क्या हो जाएंगे? ग्लेशियर हो जाएंगे, ठीक है, यानी कि ice cap of mountain, polar ice, पर्वतों की हिम टोपी और ध्रुवीय बर्फ, ठीक है, ये सब जो है क्रायोस्फीयर के जो है एग्जाम्पल हो जाएंगे, ठीक। अब ये जो रिपोर्ट कह रही है कौन सी, यही वाली special report on ocean cryosphere, तो ये इस रिपोर्ट के अनुसार ये बता रहा है कि बिटवीन दो हज़ार छह से दो हज़ार पंद्रह के बीच में, यानी दो हज़ार छह से दो हज़ार पंद्रह के बीच में, ठीक, ग्रीनलैंड की जो आइस शीट है, ठीक, दो हज़ार between two thousand six and fifteen Greenland ice sheet lost ice mass of an average rate of दो हज़ार छह से दो हज़ार पंद्रह के बीच में जो ग्रीनलैंड की आइस शीट है उसके द्रव्यमान में लगभग जो है दो सौ अठहत्तर दो सौ अठहत्तर बिलियन टन का जो है पर ईयर के रेट से जो है क्या हो रहा है, उसका लॉस हो रहा है। आइस मास जो ग्रीनलैंड है, ग्रीनलैंड की जो आइस शीट है उसके आइस मास में दो सौ अठहत्तर बिलियन टन पर ईयर प्रति वर्ष जो है के एवरेज से क्या हो रहा है, घट रहा है, ठीक है। इसी तरह से जो है आपका जो अंटार्कटिका है, अंटार्कटिका, ठीक, यहाँ जो है आपका जो यहाँ का जो आइस का जो लॉस हो रहा है वो एक सौ पचपन बिलियन पर ईयर के एवरेज से जो है लॉस हो रहा है, ठीक है। ये हो गया, एक लिख लीजिए, मतलब कुल मिला के आइस जो है मेल्ट हो रही है, इसको ये डेटा याद रहा तो बहुत अच्छी बात है, कोई एक भी याद रहा तो काम चल जाएगा। तो जैसे देखिए कोई भी आंकड़ा जो है कोई एक जो है याद कर लिया करिए, कोई एक आंकड़ा बस, ताकि कहीं लिखना हो तो उसको जो है जब कोई आंकड़ा आप रख देते हैं तो उससे क्या होता है, आपका आंसर जो है मजबूत हो जाता है, ठीक है। जैसे वन पॉइंट फाइव वाला है, वन पॉइंट फाइव को याद कर लीजिए, वन पॉइंट फाइव से ज्यादा बढ़ाओगे भैया टेम्परेचर तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, सब कुछ डूब जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। एक लिख लीजिए, एक तो हो गया है क्रायोस्फीयर, दूसरा दूसरा लिख लीजिए परमाफ्रॉस्ट। परमाफ्रॉस्ट बताइए, परमाफ्रॉस्ट हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? स्थायी तुषार भूमि। परमाफ्रॉस्ट इसको लीजिए तुषार भूमि, स्थायी तुषार भूमि। आप तो समझ गए होंगे, नहीं समझे? समझाना। कोई भी ऐसी जगह जहां पे लगातार दो वर्षों तक टेम्परेचर क्या हो, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से कम हो, ठीक, यानी कि वो स्थायी रूप से बर्फ के अंदर ढका हो, वहां की मिट्टी मिट्टी हो, है ना, प्लस जो है जो भी वहां के ऑर्गेनिक मटेरियल है, ठीक, वो क्या हो, बर्फ के साथ जो है ढके हुए हो। यानी बर्फ मतलब जैसे कि सॉयल है, ठीक, तो सॉयल मान लीजिए टेम्परेचर कम हुआ, सॉयल के नीचे भी तो पानी है ना, तो वो बर्फ के साथ क्या है मिक्स हो जाती है, ठीक, बर्फ के साथ बने। तो इसी जैसे इन्होंने किसी ने बोला था ना कि वो कार्बन डाइऑक्साइड ग्रीन हाउस गैसों को जो है कैप्चर किए रहती है, तो जो आपका टैगा और टुंड्रा वाला रीजन है, ठीक, वहां की जो भूमि है वो क्या होती है, लगातार जो है बर्फ से जो है ढकी रहती है, ठीक, मतलब बर्फ से इस तरह रहती है ना कि मतलब <clears throat> लिख लीजिए अच्छा इसको पहले पहले लिख लीजिए परमाफ्रॉस्ट क्या होता है। देखिए परमाफ्रॉस्ट ऐसी is such a land, ठीक, is such a land, ठीक, लिख लीजिए ब्रैकेट में लिख लीजिए in which soil rock in which soil, rock, ठीक, क्या लिखा, such a land in which soil, rock and uh, organic material are in frozen form, ठीक, या इन अदर वर्ड, दूसरे शब्दों में लिखिए, land land which temperature is lower than zero degree centigrade on two back to back year, back to back year लगातार दो वर्षों में, ठीक है, कंसेक्यूटिव ईयर में जो है आपका टेम्परेचर क्या हो, जीरो डिग्री से कम हो, ठीक। अब क्या हो रही है कि अब जब टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, ठीक, तो ये भी क्या होगा, ये भी इस पे भी प्रभाव पड़ेगा, परमाफ्रॉस्ट पे भी प्रभाव पड़ेगा, ठीक। अब इसकी जो इसकी जो ये परमाफ्रॉस्ट होती है, इसकी विशेषता होती है, लिख लीजिए कि परमाफ्रॉस्ट के परमाफ्रॉस्ट बहुत सारी का ग्रीन हाउस गैसेस को क्या किया रहता है, स्टोर किए रहता है, ठीक। परमाफ्रॉस्ट बहुत सारी ग्रीन हाउस गैसों को अवशोषित किए रहता है। और ये क्योंकि डेटा आप ऐसे ही लिख लीजिए कि एटमॉस्फेयर से ज्यादा स्टोर किया हुआ है, कुछ इस तरह की बात है। मोर देन जो एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड है उससे ज्यादा जो है परमाफ्रॉस्ट स्टोर किया हुआ है इस समय। अब देखिए, अब ये ग्लोब, अब इस पे क्या प्रभाव पड़ेगा, चीजें क्या होंगी, परमाफ्रॉस्ट इस इफेक्ट को देखिए कितना जो है ग्लोबल वार्मिंग हुई है ना, ग्लोबल वार्मिंग इंक्रीज, मान लीजिए टेम्परेचर इंक्रीज हुआ, ऐसे लिए टेम्परेचर जो है क्या हुआ, इंक्रीज हुआ, तो परमाफ्रॉस्ट क्या होगा, डिक्रीज होगा, ठीक। फिर क्या होगा, जब ये मेल्ट होगा, कम होगा, इसका एरिया कम होगा, तो ये क्या करेगा, सी ओ टू को क्या करेगा, या ग्रीन हाउस गैसेस को को रिलीज कर देगा, वो उत्सर्जित करेगा जो उसमें स्टोर है, कैप्चर है। अब उससे क्या होगा, जब फिर ये क्या कर देगा, जब ये ग्रीन हाउस गैसेस का कंसंट्रेशन एक तरह से बढ़ जाएगा तो ग्लोबल वार्मिंग और तेज हो जाएगी, मतलब एक साइक्लिक प्रोसेस हो जाएगा ना। मतलब ये टेम्परेचर इंक्रीज हुआ, परमाफ्रॉस्ट का जो है डिक्रीज हुआ, तो इसके अंदर जो स्टोर हो रखी है नेचुरली जो ग्रीन हाउस गैसेस वो क्या होंगी, रिलीज होंगी, रिलीज होंगी तो फिर क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग और इंक्रीज हो जाएगा। कहाँ कहाँ पर एक और लिख लीजिए, वो होगा जो है जब सी ओ टू का लेवल बढ़ेगा, ठीक, तो क्या होगा, जब मान लीजिए ग्लोबल वार्मिंग होगी, ग्लोबल वार्मिंग क्यों हो रही है, सी ओ टू के बढ़ने से, यानी ग्रीन हाउस गैसेस के उत्सर्जन से। जब ग्रीन हाउस गैसेस का उत्सर्जन ज्यादा होगा तो ओशियन का जो है एसिडिफिकेशन होगा, यानी अम्लीकरण होगा, ठीक। एक और प्रभाव लिख लीजिए, ड्यू टू इंक्रीज इन मतलब concentration of green house gases या कार्बन डाइऑक्साइड लिख लीजिए, ठीक। The acidification of ocean हो गया। दूसरा लीजिए डीऑक्सी मतलब जो है ओशियन एसिडिफिकेशन हो गया ना, बस उसको वहीं पर रोक दीजिए। इसके अलावा क्या और प्रभाव पड़ेगा, इंपैक्ट होगा, आपने देखा ऐसे और लिखना है तो भाई एग्रीकल्चर पे लिख लीजिए प्रभाव, इफेक्ट ऑन एग्रीकल्चर, कृषि पे प्रभाव पड़ेगा, स्वास्थ्य पे प्रभाव पड़ेगा, ये सब जनरल बातें हो गई ना।
अब ओजोन डिप्लीशन की बात है तो अब जैसे ओजोन डिप्लीशन पे मान लीजिए बात करना है ओजोन डिप्लीशन, तो आप कह सकते हैं कि जैसे जो नाइट्रस ऑक्साइड है, N O two N two O है, है ना, उसके कंसंट्रेशन में इंक्रीज होगा तो ओजोन लेयर डिप्लीशन भी कर सकते हैं। लिख लीजिए ओजोन लेयर डिप्लीशन, ये लिख लीजिए। जो रेनफॉल पैटर्न है, है ना, उनके भी प्रभाव देखा गया है। ओशियन का अम्लीय जो एसिडिफिकेशन, उसका क्या मतलब है, कैसे मतलब उसका अम्लीकरण, तो है हाँ मतलब समुद्र के जल का जो है, जैसे बेसिक उसका नेचर क्या है, बेसिक है, क्षारीय है, लेकिन उसमें जो है जैसे कार्बोनिक अम्ल की मात्रा बढ़ जाने, कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से कार्बोनिक अम्ल की मात्रा बढ़ेगी, ठीक, उससे जो है उसका क्या होगा, अम्लीकरण की प्रक्रिया होगी, यानी कि जो उसका बेसिक नेचर है लगभग आठ के आसपास है, पी एच वैल्यू एट है, ठीक, तो वो एट से थोड़ा सा कम हो जाएगी, है ना, मतलब कि इस डायरेक्शन में, मतलब कि सात होता है, सात से ऊपर सात से नीचे, ठीक है, तो ये मान लीजिए यहाँ पे आठ है तो आठ से थोड़ा सा घट के मतलब मान लीजिए कि सेवन पॉइंट नाइन हो गया, है ना, सपोज करिए। तो ये बेसिकली क्या हो रहा है, एसिडिफिकेशन ऑफ जो है अम्लीकरण हो रहा है सागर का, अम्लीय नहीं हो गया उसका नेचर, लेकिन उसका जो क्षारीयपन है वो थोड़ा सा कम हो गया। ये ये आपका इम्पैक्ट है, इम्पैक्ट की। अच्छा एक एक चीज बताइए, ब्रेक ले लीजिए, ब्रेक। कार्बन सेंसिटिविटी क्या होती है? कार्बन सेंसिटिविटी ये वही है ना कि जैसे जो रिपोर्ट आती रहती है इनकी, या जो भी कॉन्फ्रेंस वगैरह होती है तो उसमें ये सब टर्म्स निकल कर आते हैं। आपके जो क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे इसी तरह से पूछे जाएंगे। तो जैसे उसमें ये आया है कि सपोज करिए कि जो ग्रीन हाउस गैस है, ठीक, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन, प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन के समय जो था, जो भी था मान लीजिए, उसको यदि डबल कर दिया जाए, मान लीजिए कि कितना था हमारा दो सौ अस्सी था, ठीक, लगभग दो सौ अस्सी बिलियन टन पी पी एम था, ठीक, तो इसको यदि डबल कर दिया जाए, यानी कि प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन के समय जो सी ओ टू या ग्रीन हाउस गैस का कंसंट्रेशन था, यदि वो कंसंट्रेशन डबल हो जाए, यानी दोगुना हो जाए, तो उससे जो है टेम्परेचर में कितना इंक्रीमेंट होगा, वृद्धि होगी, ठीक, तो इंक्रीज इन टेम्परेचर, ठीक, या वो कितना होगा वही आपकी क्या होगी, कार्बन सेंसिटिविटी। यानी कि यदि कार्बन डाइऑक्साइड के इमिशन को पूर्व औद्योगिक काल के समय से उसका जो इमिशन था, ठीक, उससे यदि दो गुना कर दिया जाए, ठीक, ठीक, पहले समझ देखिए, पहले समझ पहले इधर इधर देखिए भावना, पहले समझ लीजिए इसको कि प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन यानी पूर्व औद्योगिक काल के समय का जो कार्बन डाइऑक्साइड का इमिशन था, ठीक, यदि उसकी मात्रा मान लीजिए कि उस समय कितनी थी, दो सौ अस्सी थी, ठीक है, अब उसको बढ़ा के दो सौ अस्सी का दुगना कर दिया जाए, कितना हो जाएगा, पाँच सौ साठ लगभग कर दिया जाए। तो इस परिवर्तन यानी बेसिकली हो क्या रहा है, हमारा ग्रीन हाउस गैसेस का इमिशन ही तो बढ़ रहा है ना, तो अब यदि ऐसा हो जाए तो उससे जो है जो मैंने टेम्परेचर है, है ना, तापमान में कितनी वृद्धि होगी वही क्या कहलाएगी, ठीक। तो जो कार्बन सेंसिटिविटी होती है तो ये अप्रोक्सीमेट, मतलब एकदम फिक्स तो नहीं किया जा सकता है, तो वो अप्रोक्सीमेट जो है एक से तीन डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, एक से तीन डिग्री सेंटीग्रेड फिलहाल जो है मानी गई है। मतलब एक डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर तीन डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है यदि ऐसा आप करते हैं, ठीक, तो एक से तीन डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है वेरी कर सकता है, ठीक है। अब अब ये जो जैसे वेरिएशन है इतना, ये वेरिएशन क्यों है, क्योंकि भाई जो एब्जॉर्प्शन का जो पावर है अलग अलग गैसों का अलग अलग है, या फिर जैसे मान लीजिए कि अभी हमने इस समय जो किया आइस, बहुत सारे फैक्टर है ना उसके पीछे, आइस है, अभी परमाफ्रॉस्ट आपने चर्चा की है ना, तो इस वजह से जो ये रेंज रखा गया है ज्यादा रखा गया है, ठीक।